Namaskaar dosto, मैं अरुण एक बार फिर से आप सभी का कंप्यूटर प्रैक्टिकल लैब में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे एमएस पेंट में पैन कार्ड को कैसे edit करते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है तो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने अपने एमएस पेंट में इसे खोलना है, ओपन विद करके एमएस पेंट में मैंने अपने पैन कार्ड को ओपन कर लिया है। यहाँ पे देखिए दुराई करके नाम है, मैं यहाँ पे इस नाम को चेंज करके दिखाऊंगा। और इस वीडियो को देखने के बाद आप किसी भी डॉक्यूमेंट में ऐसे छोटे-मोटे चेंज आसानी से कर पाएंगे। तो यहाँ देखिए मैंने सिलेक्शन टूल ले लिया है और अपने ए को सेलेक्ट करता हूँ और ए को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए इसको मैंने कंट्रोल शिफ्ट अल्ट के साथ इसको ड्रैग करके आगे की तरफ रख दिया है। ठीक है, तो ये ए मेरा उठ के आ चुका है वहाँ से यहाँ तक। इसके बाद आर को भी मैं ऐसे ही सिलेक्ट करूँगा सिलेक्शन टूल से और देखिए आर को कुछ इस तरीके से सेलेक्ट करना है कि अगल बगल का एरिया टच ना हो। और देखिए मैंने आर को उठा के ऐसे रख दिया। ठीक है, इसे आप कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। तो ये आर भी आ गया है। अब यहाँ पे हमें यू चाहिए, लेकिन यू यहाँ पे कहीं दिख नहीं रहा है, तो हम अपने डॉक्यूमेंट में जाते हैं और यहाँ पे देखिए मैंने एक दूसरा पैन कार्ड भी डाउनलोड कर रखा है। तो यहाँ से मैं इस यू को कॉपी कर सकता हूँ। तो मैं इसको सबसे पहले एमएस पेंट में ओपन कर लूँगा यहाँ पे, और एमएस पेंट में ओपन करने के बाद इसको थोड़ा सा जूम करेंगे और अपना सिलेक्शन टूल लेंगे यहाँ से ऊपर से और इस यू की भी कटिंग करेंगे। तो ये मैंने इसे सेलेक्ट किया और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से मैं इसे कर लूँगा कॉपी और इसे कर दूँगा मिनिमाइज़। अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में आऊँगा और यहाँ पे लाके इसे मैं पेस्ट कर दूँगा। तो देखिए ये ऊपर की तरफ आ गया। इसे उठा के अपने बिल्कुल एंगल के हिसाब से इसे सेट करना है। तो ये देखिए ये यू आ गया। दोबारा से पेस्ट करते हैं, इस यू को लेके आएंगे और यहाँ पे रख देंगे इसके बिल्कुल टेक्स्ट के बराबर। देखिए यू आ गया। ठीक है, अब यहाँ पे हमें एन भी चाहिए, मैं अपना नाम लिख रहा हूँ। तो यहाँ देखिए जो एन है वो लाइट वाली जगह में है और हमें बैकग्राउंड नीचे थोड़ा सा फीका है, थोड़ा सा डीम है, तो हम अपने ऐसे एन को उठाएंगे जो बैकग्राउंड से मैच करे। इस वाले एन को उठा लेंगे, यहाँ से इसे सेलेक्ट करेंगे और कॉपी करके नीचे की तरफ यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो देखिए ये हमारा एन आ गया। अब ये जो बाहर है आई, इसको कैसे हटाना है, यहाँ से सिलेक्शन टूल लेंगे और बाहर का एरिया थोड़ा सा सेलेक्ट करेंगे और शिफ्ट के साथ इसे ड्रैग कर देंगे। तो देखिए ये आई भी हट गया। अब यहाँ तो हो गया आपका नाम चेंज। इसके बाद आप इसमें एक काम और कर सकते हैं, जैसे मुझे ईयर चेंज करना है इसका, तो ईयर चेंज करने का भी बहुत आसान तरीका है। वही आपको दो को ऐसे कॉपी कर लेना सेलेक्ट करके और यहाँ पे ला के रख देना है। तो ये हमारा दो आ गया।
और इसके बाद यहाँ पे हम इसको थोड़ा सा सेट कर लेंगे। टेक्स्ट के बिल्कुल बराबर सेट करना है, अलाइनमेंट में होना चाहिए। ऊपर नीचे करेंगे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, ऐसा लगेगा कहीं कॉपी पेस्ट किया है। तो बिल्कुल अलाइनमेंट का ध्यान देखते हुए आपको ये काम करना है। यहाँ से ज़ीरो को भी ऐसे ही कॉपी करेंगे और यहाँ लाकर हम इसे रख देंगे बिल्कुल अलाइन करके, और बीच के बराबर का गैप जो है वो होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे बराबर बराबर गैप पे मैंने इनको रख दिया। तो देखिए हमारा ईयर भी चेंज हो गया, तो नाम हो गया, ईयर चेंज हो गया। तो इस तरीके से मैंने इसमें यहाँ पे ये दोनों करके दिखाए। अगली वीडियो में मैं आपको यहाँ पे इसके सैन चेंज करके दिखाऊंगा, बैकग्राउंड को बगैर नुकसान पहुँचाए आपको सैन चेंज करके दिखाऊंगा। तो अगली वीडियो का इंतज़ार कीजिए, और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बने रहिए चैनल में, ठीक है। अब दोनों को एक बार ज़रा देख लेते हैं एक साथ। यहाँ देखिए ये मेरा नया वाला है और ये पुराना वाला। तो देखिए अब पहले में और अब में क्या फ़र्क है। तो इस तरीके से बहुत ही क्लीन तरीके से आप अपने डॉक्यूमेंट को एडिट कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.